Hello, good morning students, आज हम exercise 8E करेंगे, उसमें हैं सबसे पहले, divide and check the answer, यहाँ पर देखो 2 के table में 9 आता है, अब यह देखना है आपको याद रखना है कि 2 के table में 9 आता है, तो देखो 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 2 4 जा 8, और 2 5 जा तो कितना होता है, 10 होता है, तो अब क्या याद रखना है आपको या 9 आना चाहिए, या 9 से छोटा, तो 2 4 जा 8, तो देखो, पर 2 5 जा करने जाएंगे, तो वो कितना हो जाएगा, 10, तो यह 9 से बड़ा हो जा रहा है, तो क्या होना चाहिए, या तो 9 आना चाहिए, या तो इससे छोटा होना चाहिए, 2 5 जा 10 करेंगे, तो यह रिमाइंडर को और किया करना एक आपको क्या करना है यह सको तो एक टम३र सोटेर। प्लस करेंडर, उसको आपको क्या करना है, प्लस करना है, यह लास्ट मेंग, थो पौहजा 8 8 के अंदर हम 1 8 करेंगे तो कितना आएगा 9 अब देखो 4 के टेबल में आपको देखना है 7 या उससे छोटा तो 4 1 जा 4 देखो वे लिख रही हूँ 4 1 जा 4 4 2 जा 8 4 3 जा 12 अब देखो यहां पर 7 है बस 7 आता है 4 के टेबल में नहीं आता है बट आप देखो 4 2 जा 8 करेंगे तो 7 से बढ़ा हो जाएगा एना यह नमबर तो हमें क्या लेना पड़ेगा 4 जा 4 प्या करना है 7 आता है तो थी के वरना इससे छोटा नमबर लेना है तो देखो 4 जा करेंगे तो क्या आएगा 8 मतलब यह इससे बढ़ जाएगा है ना यह नमबर अब क्या लेना है 4 बन जा 4 अब 7 में से 4 कट करेंगे तो कितना आएगा यहाँ पर 3 तो यह 3 क्या बचा reminder इसको क्या बोलते है जो बचता है उसको reminder तो देखो यह क्या है divisor 4 question कितना है 1 और reminder कितना आया यह 3 उसको हमें क्या करना है plus करना है तो 4 बन जा 4 5 6 7 क्योंकि हमें यह 3 क्या करना है add करना यह किसकी sign है plus की और यह multiply किये 4 बन जा 4 5 6 7 तो यह आ गया dividend तो yes तो यह हमारा जो sum में वो सही है अब next देखेंगे 5 और 58 अब 5 के टेबल में 5 आता है पहले तो yes तो 5 बन जा 5 5 माइनस 5 क्या हो जाएगा यह हमें 0 अब यह 8 को हमें नीचे लेके आना है अब देखो 5 के टेबल में 5 बन जा 5 5 तूजा 10 अब देखो 5 के टेबल में 8 आता है नहीं आता 5 बन जा 5 5, minus की sign, 8 में से हमें कितना cut करना है, 5, 8 में से 5 cut करेंगे तो कितना बचेगा, 3, अब देखो, ये divisor कितना है, कितना है, 5, question कितना है, हमारा 11, 11, 5 जब 55, 55, 56, 57, 58, हमें ये 3 क्या करना है, 8 करना है, तो ये आ गया, 58, तो yes, आपने जो sum किया है, वो सही है, enough, 11, 5 जब 55, 56, 57, और 58, तो yes, ये वाला, जो sum में वो सही है, next देखेंगे, ये 7 के table में, 7, तो पहले 7 बन जा 7, तो yes, तो यहां पर 7 बन जा 7, minus की sign, 7 minus 7 क्या हो जाएगा, यहां पर 0, अब क्या है, 9 है, उसको हमें कहां लेके जा 9 नीचे, 7 बन जा 7, 7, 2 जा 14, तो देखो, 9 स बढ़ जाएगा, 2 से लेंगे तो, हमें फिर से किस से लेना पड़ेगा, 7 बन जा 7, 9 में से हमें कितना कट करना है, 7, 9 में से 7 कट करेंगे, तो कितना आएगा, 2, तो रिमाइनर कितना आया हमारा, 2, अब देखो, डिवाइजर, 7, कोशन कितना आया, 11, और रिमाइनर कितना 11, 7, 77, 78, 79 तो yes, यह answer है यहां पर पिगाएगा 79 आ गया है वाला, तो yes अब next दियाए देखो हमें डिवाइड इसमें अब 3 डिजिट वाले अभी हमने 1 ओर 2 डिजिट वाले किये न उपर अब हमें कौन से करने हैं 3 डिजिट वाले तो सबसे पहले यहां पर देखो 3 डिआ है आपको है न तो 3 के टेबल में 3 कब आता है तो पहले 3 वांजा 3 तो यहां पर 1 3 माइनस की साइन 3 माइनस 3 क्या हो जाएगा यहां पर 0 हो जाएगा अब कौन सा नमबर है 6 उसको हमें का लेके आना है नीचे 3 वांजा 3 3 टूँजा 6 देखो 6 आया तो yes 3 टूँजा 6 6 माइनस 6 क्या हो जाएगा 0 अब क्या है यह 7 को हमें क्या करना है नीचे डूग डान करना है तो अब 3 के टेबल में 7 आता है तो देखो 3 टूँजा 6 3 टूजा 9 तो देखो, 3-3 जा तो 9 बढ़ जाएगा, तो 7 से छोटा नमबर कौन सा है, यह 6 है, तो क्या लेंगे हम, 3-2 जा, 6, 7 में से 6 कट करेंगे, तो कितना बचेगा, 1, तो reminder कितना आया हमारा, 1, तो और question कितना आया, 122, next है, 8 के table में पहले 8, तो 8-1 जा, 8, तो यहाँ पहले, 1, 8, 8-8 क्या हो जाएगा, यहाँ पहले, 0, अब next कुन सा है, 8, उसको हम नीचे लेके आएंगे, 8 के table में 8, तो 8 बढ़ जा, 8, minus की sign, 8, 8-8 क्या हो जाएगा, यहाँ पहले, 0, अब क्या है, 9, उसको हम नीचे लेके आएंगे, 9, 8 के table में क्या लेना है, 8, 8 8 तूजा 16 तो देखो 16 तो बढ़ जा रहा है 9 से तो हमें फिर से क्या लेना पड़ेगा क्या याद रखना है जब एसा जब आए ये टेबल में नहीं आ रहा है ये नमबर तो इससे या तो 9 आना चाहिए या इससे छोटा नमबर लेना है तो ये 16 करेंगे तो बढ़ जाएगा तो क्या लेंगे हम फिर से 8 वन जा 8 9 माइनस 8 क्या आएगा यहां पर 1 आएगा क्या आएगा 1 आएगा अब नेक्स ते 4 डिजित वाला 2 ए और 2, 2 के टेबल में पहले क्या देखना है 2 तो 2 वन जा 2 2 माइनस 2 क्या आएगा 0 अब क्या है 4 उसको हम नीचे लेके आएगे तो 2 के टेबल में 4 तो 2 वन जा 2 2 तू जा 4 तो कब आ रहा है तो 2 तू जा 4 4 माइनस 4 0 अब कौन सा नमबर है 6 उसको हमें नीचे लेके आना है तो 2 3 जा 6 तो 6 कब आया तो 2, 3 जा, 6 6 माइनस 6 क्या हो जाएगा? 0 अब कौन सा है? 7 उसको हम नीचे लेके आएंगे 2 के टेबल में 7 देखेंगे आगे 2, 4 जा 8 हो जाएगा देखो 8 हो इससे ये बड़ा हो जा रहा है न तो हम क्या लेंगे इससे छोटा नमबर उसके उपर वाला नमबर 2, 3 जा, 6 माइनस की साइन 6 7 में से 6 कट करेंगे तो क्या आएगा यहां पर 1 तो रिमाइनर कितना बचा है यहां पर 1 अब नेच्स्ट देखो D वाला तो 3 के टेबल में 3 तो पहले 3 बन जा 3 तो यहां पर 1 माइनस की साइन 3 माइनस 3 क्या हो जाएगा यहां पर 0 अब देखो 6 को हम नीचे लेके आएगे 6 3 टू जा 6 तो कब आया 3 टू जा 6 6 माइनस 6 क्या हो जाएगा यहां पर 0 अब देखो क्या है 9 तो 9 को लीचे लेके आएगे 3 टू जा 9 तो यहां पर क्या आएगा 3 और यहां पर आएगा 9 माइनस की साइन 9-9 क्या हो जाएगा 0 अब लास्ट में क्या है 5 तो 5 लेके आएंगे नीचे 3 के टेबल में 5 आता है नहीं आता है न देखेंगे 3 1 जा 3 3 2 जा 6 3 3 जा 9 3 4 जा 12 तो यह अब देखेंगे तो क्या लेना है 3 2 जा भी कितना हो जाएगा 6 तो यह भी बढ़ जाएगा तब कौन सा नमबर आएगा 3 1 2 3 क्या आएगा क्यूं आया हम 3 2 जा लेंगे तो इससे बड़ा नमबर है आपको सिंपल है इतना याद रखना है कि यह नमबर या तो 5 आना चाहिए या इससे छोटा नमबर लेना है हमें क् 6 तो बढ़ जा रहा है तो छोटा कौन सा है 3 1 2 3 5 में से हमें कितना 3 कट करेंगे 5 में से 3 कट करेंगे तो कितना बचेगा 2 तो यह 2 क्या हो गया हमारा रिमाइंडर इसको क्या बोलते हैं कोशन क्या बोलते हैं कोशन क्या या याद रखना है आपको जो भी टेबल दिया है उ इससे छोटा नमबर लेना है, जब इसे reminder वाले शम हो, तो क्या याद रखना है, यह नमबर या इससे छोटा वाला नमबर, तो आज आपको यह सब किसमें टेक्सबुक के अंदर करना है, और homework में आज आपको यह, hw आपका यह, आपको नोटबुक में करना है, यह 4 sum, 1,2,3,4,5 sum में यह आज, आपको किसमें लिट बुक में करने हैं, जब आपको यह एच डबली में कौन से सम करने हैं वान टू त्री फोर फाइव यह आपका क्या है होमवर्क है क्या है होमवर्क है तेंक्यू